हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ओनलाइन इस्टीपॉइंट दोस्तो इस वीडियो में आपके लिए 25 इंपोर्टेंट कोश्चन लेकर आया हूँ जो कि आपके आने वाले सभी एक्जाम्स के लिए महत्पूर है इसलिए इस वीडियो को स्किप न करते हुए लास तक हमारे साथ बने रहें और दोस्तों यदि भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब निकिया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आकॉन ज़रूर प्रेस कर दे ताक कि आपको एक्जाम से लेटे डेली वीडियो उसका नोटिपिकर सन मिलता रहे चलिए फिर स्टार्ट करते को पता है तो आप लगा सकते हैं तो दोस्तों मानसरी की सबसे चोटी हड्डियो ती स्टेपीस जो की कान में पाई जाती है तो आप याद करते चलिए हमारे साथ ये काफी महत्मूर कोशन है कोशन नमर थर्ड है साइनो कोबालवीन क्या है तो साइब कोबालवीन को जो रसानिक नाम दोस्तों वो है विटामिन B12 यानि कि इसका ओप्सन D करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन है बायमंडली दब आपको मापने के लिए किस यंद्र का उप्योग किया जाता है दोस्तों इसका एंसर पता है तो आप लगा सकते हैं बाइमेंडली दब आपको मापने के लिए दोस्तों बाइरोमीटर ठीक है यानि कि यह ओप्शन भी करेक्टर बाइरोमीटर का अंदर का उप्योग के जाता है दोस्तों यहाँ पे आपको बतादे कि hydrometer जो है यह द्रब का आप एक्षिग घनत इससे मापा जाता है और manometer की बात करें तो manometer गैस का घनत तो मापने के लिए क्यांत रही है और hygrometer से दोस्तों yu की आप एक्षिग आधरता मापा जाता है ठीक है तो यह आप याद रखिएगा आप पूछा तब रेलवे एक्जाम भी पूछा गया था यह question ठीक है hydrometer से क्याम आपा जाते है तो hydrometer drop का आप एकशी घनत तुम आपा जाता है जबकि 22 दवाब को मापने के लिए किसे अंतर का उप्योग के आता है बैरोमीटर का ठीक है यानि कि option भी correct हो जाएगा question number 50 दोस्तों निम्रिकित में से count सी एक सदिस रासी नहीं है इसका answer आपको पता है तो आप लगा सकते हैं इसका correct answer जो आप दोस्तों option D दरब्यमान ठीक है दरब्यमान एक सदिस रासी नहीं है देखे उस सौकपद एक सदिस रासी क्या होती है जिस बहुतिक रासी में मातर तथा दिशा दोनों नहीत होते हैं उसे सदिस रासी कहते हैं और अदिस रासी दोस्तों जिस रासीों में सिर्फ परिणाम होता है उसको अदिसराशी कहते हैं ठीक है तो कौन सी सदिसराशी ने इन में से द्रब्यमान हमारा अगला कोशन है निम्रिकित में से किसने फीफा प्लेयर आप दियर अवार्ड दो अठारा जीता है तो ये दोस्तों इसका करेक्ट अंसर जाएगा और फीफा की बात करें तो फीफा का फुल फाम याद रखियेगा फेडरेशन इंटरनेशनल डीप फुटवाल असूसियेशन ठीक है फीफा इसकी स्थापना का वोई थी फीफा की 1904 में फीफा का है जीवरीक सुजजलेंड में और फीफा के बरतमान धेक्ष कोन है गियानी इनफेंटिनो ठीक है तो फीफा प्लेएर आप देएर अवाट 288 किसने जीता क्रोईशिया के प्लेएर रूका मेड्रिक हमारा अगला कोश्चन है 2018 के लिए नोबेल सांती पुरुषकार किस विक्ति को दिया गया है तो दोस्तों आप बता दे कि युद्ध और ससत संगर्स के हथियार के रूप में यह उन हिंसा के उपयोग को साप्त करने और उनके प्रयासों के लिए डेनिश मुकवेदे और नादिया मुराद को सहिक तुरूप से नोबेल सांती पुरुषकार 2018 मिला है यानि कि इसका ओप्सन सी करेक्ट है डेनिश मुकवेदे और नादिया मुराद दोनों को मिला है ठीक है तो आप याद रखिएगा काफी इंपोर्टेंट है नोबेल सांती पुरुषकार इसलेटेट कोईश्चन एक्जाम में पूछा जाता है हमारा अगला कोशन है नवंबर 2018 में लॉंच की गई 281 एंड बियांड नामा काथ मद्खा निमिकित में से किस खिलाडी की है तो आपको अतादिक भारती पूर्ब क्रिकेटर वीवियस लक्षमड ने अपनी आगत्म कता 281 एंड बियांड को लॉंच किया यह अप उस तक प्रसीद संबाद दाता आर कोशिक द्वरा लिखी गई है ठीक है इसका करेक्ट रेंसर जाएगा ओप्सने वीवियस लक्षमड अगला कोशन है निमिकित में से किसे ग्यानपीट पूरुषकार 281 से समानित किया गया है दोस्तों आपको बता दें ग्यानपीट पूरुषकार 281 मिला है अमिताब घोषको ठीक है ऑप्सन डी करेक्ट हो जाएगा ग्यानपीट पूरुषकार 281 इसको मिला है अमिताब घोषको बहुत इंपोर्टन कोशन है जरूर ध्यान रखिएगा आगामी एक्जामसे में पती सिरिल रामा फोसा यानि कि इसका ओप्सन भी करेक्ट है सिरिल रामा फोसा याद रखिए गनाम इनका ठीक यह होगे अपने 26 जनवर 2019 में होगा कर्दन दिवास अमारूस में मुख्यत थी होगे अगला कोशन दोस्तों राश्ट्री विग्जान दिवास किस दिन मना जाता है तो यह सिंपल कोशन है लेकिन यह बहुत बार एक्जामें पूछा गया है तो यह इसका इनसर आपको पता है तो आप लगा सकते हैं तो दोस्तों इसका करेक्ट इनसर जाएगा ऑप्सन सी 28 फर अगला कोशन भी बहुत इंपोटेंट है राश्ट्री खेल दिवास किस दिन मना जाता है काफी सिंपल है इसका एंसर आपको पता है तो आप लगा सकते हैं तो देखिए दोस्तों भारत में राश्टी खेल दिवास 19 अगस्त को मना जाता है और आप याद रखिएगा जो भ कोशन नमर 13 दोस्तों आठ आप हिंडिया पुस्तक किस दिन लिखी है तो इसका एंसर आपको पता है तो आप लगा सकते हैं उसका करेक्ट एंसर हो जागा दोस्तों ऑप्सन भी मार्क तुली ने अगला कोशन है हमारा कोशन नमर 14 है भारतिक ज्यानपीट पुरुसकार और ये देश की मानित अप्राप्त 22 भासाओं में से किसी भी भासा के लिए साहित्यकार के सिजनात्मा के योगदान के लिए भारतिक ज्यानपीट ट्रस्ट द्वारा ये दिया जाता है और प्रथाम एक ज्यानपीट पुरुसकार विजयता काउन थे जी शंकर कुरूप य penniesi 1944 में 1954 में देशना sûr भारत की तर्रीखा की लंबाई कितनी ये इसका इंसर आपको पता है तो आप लगा सकते हैं तो भारत के तर्रीखा की टुटल लंबाई दूरु the you should ने correct है, question number 17 है, सबसे लंबी तर्टरेखावाला राज्य कौन सा है, तो दोसों सबसे लंबी तर्टरेखावाला राज्य है, ये गुजरात है, option भी correct हो जाएगा, question number 18 है, भारत की सर्वोच परवस्रेणी कौन सी है, तो इसका answer आपको पता है तो आप बता सकते हैं, तो भारत बारत की सर्वोच परवस्रेणी है, गेडवीन आस्टीन, केटू गाडवीन आस्टीन, option A correct हो जाएगा, question 19 है, किस नदी का उद्गामस्तर भारत में नहीं है, तो आपको बताने किस नदी का उद्गामस्तर भारत में नहीं है, correct answer हो जाएगा, option D, सतलाज, ठीका, सतलाज न जी दोस्तो दक्षिन पस्चीमति बत में मानसर ओवर के निकट, राक्षा स्टाल से इसका उद्गामस्तर भारत हो जाएगा, question 20 है, रानी लक्षिमी भाई का मूल नाम क्या था, तो काफी important और बार बार पूछा गया question है, रानी लक्षिमी भाई का मूल नाम था दोस्तो ठीक है, इंडिया फॉर इंडियं के लेका कौन है, चितरंजन दास, question नमर वाई से, इंडियन अन्रेश्ट के लेका कौन है, दोस्तों इंडियन अन्रेश्ट के लेका कैं, वेलेंटाइन शिरोल, option d, question 23 है, सनसत के दोनों सदनों के शेहिक तो अधियशन की अधिक्षिता क भारती सम्धान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है तो आपको बता दे कि भारती सम्धान के भाग 9 में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है यानि कि इसका option D correct हो जाएगा भाग 9 और लास्ट कोस्टन हैं बलवंत राय महता सम्ति गठन की श्वर्ष किया गया दोस्तों आपको पताना है कि बलवंत राय महता सम्ति गठन की श्वर्ष किया गया था तो दोस्तों इसका राइट जन्स रो जाएगा option D 1957 में तो ये थे जीके की important question ये दिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें इस वीडियो को share करें चैनल को subscribe जरू कर लें ठीका और comment बताए कि ये वीडियो का इसा लगा आपको तब तक के लिए उस तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए आपका दिन सुबो स्वस्तर हैं ब्यस्तर हैं मस्तर हैं जै हिंद जै भारत अभीन जै एफिया ओक स्वस्तर हैं मेर्ब तक क्या कर दो खेसे आपका आपका दिनगांड़ से यदिन